हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। यहाँ पर जो हम आज विचार करने जा रहे हैं, भारत विकसित कैसे होगा? तो भारत विकसित किन कारणों से होगा? तो इन पॉइंटों से आपको समझ में आ जाएगा कि भारत के विकसित होने में कौन-कौन सी जो है मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है और कौन-कौन सी चीज़ें जो है भारत में अभी नहीं है। भारत कौन-कौन सा चीज़ों में जो है आत्मनिर्भर हुआ है और कौन-कौन चीज़ों में जो है आत्मनिर्भर नहीं हुआ है। यदि आगे बात करें तो कृषि का यांत्रिकरण, देखिए कृषि ऐसी एक व्यवस्था है जो किसी भी देश को उन्नति के उस चरम सीमा पर पहुँचा सकता है जिसे दूसरे देशों पर आश्रित होने की जरूरत नहीं पड़ता है। और देखा जाए इतिहास गवाह है कि कृषि किसी भी देश की विकसित होने के लिए वो रीढ़ की हड्डी के समान होता है और भारत तो ऐसे भी कृषि प्रधान देश कहलाता है। लेकिन देखा जाए तो भारत कई क्षेत्रों में कृषि के अंतर्गत पिछड़ा हुआ देश है, क्योंकि यहाँ टेक्नोलॉजी नहीं है, यहाँ लोगों को जो है समझ नहीं है। और देखा जाए तो सबसे महत्वपूर्ण बात है, सरकार इस पे महत्वपूर्ण कदम नहीं उठाती है। चाहे जितना मर्जी मैं देख लूँ, कहीं ना कहीं सरकार पर ही प्रश्न चिन्ह लगती है और आए दिन किसान जो है सड़कों पर उतर जाती है। विकसित देशों को उद्योग के लिए कृषि से कच्चे माल प्राप्त करने हेतु कृषि में मशीनों का उपयोग आरंभ कर दिया है। यानी देखा जाए तो जितने भी उद्योग जो है आश्रित हैं तो कहीं ना कहीं कृषि पर ही आश्रित है। कृषि होगा तो उद्योग होगा और उद्योग होगा तो सामान मैन्युफैक्चर होगा और लोगों तक पहुंचेगा। तो देखा जाए तो कहीं ना कहीं प्राइमरी सोर्स कहलाने वाली कृषि महत्वपूर्ण अंग है। बड़े पैमानों पर मशीनों से कृषि की जाती है और कृषि के यंत्रीकरण के विकसित देशों के प्रगति के द्वारा खोल दिए गए हैं। देखा जाए तो विकसित देशों की प्रगति के द्वार ये खोल दिया है कृषि ने। अब हम बात करें संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी, आयरलैंड आदि विकसित देशों में कृषि यांत्रिकरण हो चुका है और इन देशों में बड़े बड़े फॉर्मों में मशीनों की सहायता से विस्तृत खाद्यान्न खेती की जाती है तथा बड़े बड़े स्तर पर व्यापारिक कृषि की जाती है तथा कृषि उत्पादन के पर्याप्त भाग का निर्यात कर दिया जाता है। अब देखिए, हमारे देश में नौजवान जो है कृषि करना नहीं चाहते हैं और विदेशों में भागते हैं। और सबसे बड़ी बात, जो भारत में कृषि का उपजाऊ क्षेत्र है, वहाँ पर शहरीकरण कर दिया गया है। अगर आप किसी भी शहर में चले जाओ और शहर के आसपास क्षेत्रों में देखो तो वहाँ पर जो है धड़ल्ले से मकानें बन रही है। सारे जहाँ पर क्विंटलों जो है गेहूँ, चना, मक्की होती थी, वहाँ पर आज सिर्फ़ घर ही घर नज़र आ रहा है। अब जोत जो है बहुत छोटी पड़ती चली जा रही है। और आपको तो पता ही होगा कि भारत की जो क्षेत्रफल देखा जाए तो बहुत ही कम है, टू पॉइंट समथिंग है। अब सोचिए, ये कितनी बड़ी हम समस्याओं में फंसते जा रहे हैं। हम विकसित होने की बात कह रहे हैं, लेकिन हम तो पिछड़ते हुए पीछे चले जा रहे हैं। न भारत में अच्छे कृषि होंगे, न हमारी कृषि यंत्रीकरण होगा। आज देखा जाए तो कृषि की जोत जो है बहुत छोटी छोटी हो गई है, बहुत ही छोटी छोटी, जहाँ पर यंत्रों का उपयोग करना संभव नहीं रह गया है। तो क्या इस अवस्था में भारत विकसित देश बन सकता है? ये बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है। कहते हैं, सपना देखना अच्छी बात है, लेकिन सपने को साकार करना बहुत ही दुष्कर्म कार्य होता है। बोलना बहुत ही आसान है, करना बहुत मुश्किल है, क्योंकि करनी और कथनी में अंतर होता है। आज देखा जाए तो संयुक्त संयुक्त राज्य अमेरिका जो इतनी विकसित है, रूस, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी, आयरलैंड आदि देशों ने कृषि पर बहुत ही ध्यान दिया है और उन्होंने इतनी अच्छी विकसित कृषि बना लिया है कि भारत जो कृषि प्रधान देश के नाम से जाना जाता है, आज शायद वो ना जाना जाए, क्योंकि यहाँ पर तो कृषि अधिक मात्रा में होती ही नहीं है। हम आधे से अधिक सामान जो है विदेशों से मंगवाते हैं। हमारे देश में टमाटर की अकाल पड़ती है, हमारे देश में प्याज की अकाल पड़ती है, आलूओं की अकाल पड़ती है, यानी किस किस चीज़ों की अकाल पड़ती है जो हम दूसरे देशों से मंगवाते हैं, और वो देश इन चीज़ों में आत्मनिर्भर है। तो कैसे आप कह सकते हो कि भारत एक विकसित देश बन सकता है?